हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel technical India S M M K में। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे AKTU यानी कि doctor A P J Abdul Kalam technical university Lucknow Uttar Pradesh के बारे में। उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी सामने निकल के आई है। आज की इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा क्योंकि वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है अगर आप AKTU से किसी भी कोर्स के स्टूडेंट हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो इस रेड आइकन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और इस बेल आइकन को दबा लीजिए। उससे फायदा ये होगा नेक्स्ट टाइम जब भी हम वीडियोस अपलोड करेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं आपको उस न्यूज़ की तरफ लेके चलता हूं और कंप्लीट डिटेल में बताता हूं कि क्या न्यूज़ है। तो सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है, वहां पे सर्च कर लेना है सरकारी फ्यूचर डॉट इन। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप लोग वहां से भी जा सकते हैं और डायरेक्ट क्रोम ब्राउजर पर भी सर्च कर सकते हैं सरकारी फ्यूचर डॉट इन। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर पहुंचेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, जहां से आपको डेस्कटॉप साइट ओपन कर लेनी है। हम यहाँ से डेस्कटॉप साइट ओपन कर लेते हैं और उसके बाद आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है, जहां पर आप लोग AKTU से रिलेटेड लिंक्स देख सकेंगे। तो यहां पर हम नीचे आ जाते हैं। यहां पर आपको simply A K T U university promote update दो हज़ार बीस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप एक न्यू पेज पर पहुंच जाएंगे, जहां पर आप लोग AKTU से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ पढ़ सकेंगे। तो यहाँ पर हम नीचे आ जाते हैं। यहाँ पर आप लोग ये न्यूज़ पढ़ सकते हैं, गेट क्वालिफाई छात्र आईआईटी के बजाय AKTU में ले रहे हैं दाखिला। जी हाँ दोस्तों, ये जो न्यूज़ है तेईस जून दो हज़ार बीस की ये न्यूज़ है, सात बज के सात मिनट की। मैं आपको पूरी न्यूज़ पढ़कर सुना देता हूं कि क्या न्यूज़ है। Graduate aptitude test in engineering यानी कि गेट क्वालिफाई करने के बाद हर छात्र का सपना होता है कि वे आईआईटी में दाखिला लेकर परास्नातक की डिग्री हासिल करें, मगर कोरोना संक्रमण के चलते छात्र दूसरे शहर जाने से डर रहे हैं। ऐसे में छात्रों को आईआईटी के बजाय AKTU बेहतर विकल्प लग रहा है। जी हाँ दोस्तों, यानी कि जो स्टूडेंट्स हैं गेट क्वालिफाई करने के बाद वो लोग अब जो है आईआईटी की तरफ नहीं जा रहे हैं, वो AKTU की तरफ आ रहे हैं। AKTU के सेंटर फॉर एडवांस स्टडीज़ के एमटेक में दाखिले के लिए आवेदन शुरू हो गए हैं। पिछले साल जहां दस गेट क्वालिफाइड छात्रों ने आवेदन किया था, वहीं इस बार पचास से अधिक आवेदन आए हैं। सीएस के निदेशक प्रोफेसर मनीष बताते हैं कि एमटेक की पांच विधाओं में करीब नब्बे सीटें हैं। इन पर पहले गेट क्वालिफाइड छात्रों के दाखिले होते हैं। सीट बचने पर राज्य प्रवेश परीक्षा के जरिए अन्य छात्रों को दाखिला मिलता है। उन्होंने बताया कि पिछले साल तक गेट क्वालिफाइड छात्रों की संख्या बहुत कम थी, लेकिन कोरोना संक्रमण के बाद आवेदन बढ़ गए हैं। अब तक पचास आवेदन आ चुके हैं। अंतिम तिथि तीस जून है। जी हाँ दोस्तों, यानी कि जो आवेदन है वो पचास से अधिक आ चुके हैं, जबकि जो लास्ट डेट है वो है तीस जून। और जो स्टूडेंट्स हैं वो आईआईटी में एडमिशन ना लेके, आईआईटी में अप्लाई ना करके वो लोग AKTU की तरफ आ रहे हैं। कंप्यूटर साइंस में नैनो टेक्नोलॉजी में आवेदन अधिक। जी हाँ दोस्तों, गेट क्वालिफाइड छात्रों की पहली पसंद कंप्यूटर साइंस में मशीन लर्निंग व साइबर सिक्योरिटी विषय है। इसके बाद नैनो टेक्नोलॉजी भी छात्रों की पसंद में शामिल है।
प्रोफेसर बताते हैं कि सी एस में mechatronics, energy science, automation, computer science व नैनो टेक्नोलॉजी कोर्स में दाखिले होते हैं। जी हाँ दोस्तों, यानी कि जो स्टूडेंट्स हैं वो ज़्यादा कंप्यूटर साइंस की तरफ जा रहे हैं, जिसमें वो मशीन लर्निंग व साइबर सिक्योरिटी विषय ले रहे हैं। सो फ्रेंड्स, I think आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। आपके क्या ओपिनियन है, आपके क्या कमेंट्स है, कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा कि स्टूडेंट्स का ये डिसीजन कैसा है I T के बजाय A K T U में लेने का। आपकी क्या ओपिनियन है, कमेंट सेक्शन में कमेंट्स लिख के ज़रूर बताइएगा। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दिएगा। Thank you friends, have a nice day.